तो दोस्तों सबसे पहले मैं यहाँ पे student admission details नाम से एक format को यहाँ पे design कर लूँगा excel में तो इसके लिए मैं पहला वाला row को छोड़ के नीचे सबसे पहले लिखूंगा serial number, student name, date of birth, father's name, gender, address and contact number फिर मैं यहाँ पे इन सारे cell को थोड़ा adjust कर लूँगा सारे cell को एकी साथ adjust करने के लिए आपको यहाँ पे click करना होगा और किसी भी column को आप यहाँ से बढ़ा करेंगे तो सारे column एकी साथ बढ़ा हो जाएगा फिर मैं जाओंगा home tab और home tab से alignment group से center और middle alignment को यहाँ पे choose कर दूँगा फिर मैं यहाँ पे serial number का जो cell है इसको थोड़ा चोटा कर दूँगा और उपर सारे cell को मार्ज आरके मैं लिखूंगा student admission details इसके लिए सबसे पहले मैं इन cell को select करूंगा select करने के बद मैं जाओंगा home tab home tab से यहाँ पे देखें merge and center है जहाँ आपको क्लिक करना है क्लिक करने के साथ ही यह मार्ज हो जाएगा यहाँ पर मैं लिखूंगा student admission details फिर मैं यहाँ पे इस रोग को थोड़ा बड़ा कर दूँगा इसके लिए मैं यहाँ पे क्लिक करके ऐसे इसको select करके बड़ा कर दूँगा फिर मैं जाओंगा home tab और home tab से font size को थोड़ा बड़ा कर देंगे यह मैंने font size को यहाँ पे increase कर दिया अब इसको bold कर देंगे इसके बाद नीचे जहाँ पे मैंने serial number student लिखा है इनको select करेंगे select करके हम जाएंगे home tab और इसका भी size थोड़ा बड़ा कर देंगे और इसके बाद इसको भी थोड़ा bold अप्लाई कर देंगे फिर मैं यहाँ पे पूरा sheet को select करूंगा select करने के बाद मैं चला जाओंगा home tab और home tab से एक अच्छा सा font style यहाँ पे चूज कर देंगे तो यह वाला font style मैंने यहाँ पे चूज कर दिया है यह हो गया अभी उपर जापे मैंने student admission details लिखा है उस cell को select करेंगे select करने के बाद एक back color और four color अप्लाई कर देंगे तो यह हो गया back color और यहाँ से font color आप जूज कर सकते हो तो मैं यहाँ पे white color को जूज कर दूँगा फिर नीचे इनको भी select करेंगे इनको select करने के बाद इनका भी एक back color यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो fill color बटन से यहाँ आप कोई भी color को apply कर सकते हो अब मैं यहाँ पे cell border apply करूंगा इसके लिए मैं कुछ cell को यहाँ पे select कर लूँगा select करने के बाद मैं जाओंगा home tab और यहां से देखिए borders बटन है और यहां से आपको all border में क्लिक करना होगा क्लिक करने के साथ ही देखिए यहाँ पे border apply हो गया है यह है पूरा format अब मैं आपको पूरा data entry का जो process है वो step by step दिखाओंगा data entry जो है वो मैं यहाँ पे form के through करूं इसके लिए यहाँ अफिसे अपस्चं को यहां पर इनावल करना होगा इसका लिए मैं जाओंगा office book यहां से आप देख सकते हो बहुत सारे option आपको यहां पर मिलेंगे तो यह है form option इसमें click करने के बाद हम यहां पर add में जाके click करेंगे add में click करने के साथ ही वो देखिए automatically यहां पर add हो गया यह form option आपको quick access toolbar में मिलेगा फिर नीचे हम okay में आके click करेंगे तो यह देखिए उपर form option यहां पर add हो गया है इस form बटन को use करके ही हम यहां पर data entry को करेंगे तो यहां पर मैं serial number को पहले add कर लेता हूं तो serial number में आपको one two लिखना है फिर उनको select करेंगे select करने के बाद यहां से हम n तक ड्रैग कर देंगे तो ड्रैग करने के साथ ही यह autofill हो जाएगा यह दिखे serial number हमारा यहां पर आ गया है अब मैं यहां पर data entry करने के लिए form option को add करूंगा student name से contact number तक हम यहां पर select करेंगे select करने के बाद हम जाएंगे form में और form में जाके एक बड़ आपको click करना है click करने के साथ एक window यहां पर open हो जाएगा यहां से आपको ok में click करना है करने के साथ यहां पर देख सकते हो सारे जो column name मैंने वहां पर लिखा था जैसे स्टूडेंट नेम डेट ऑब बार्थ फॉर्दस नेम जेंडार एड्रेस कॉंटेक नमबर सारे वन वाइवन यहां पर आ गया है आपको यहां पर सारे data को वन वाइवन यहां पर एड करना है एड करने के साथ ही और अटमेटिकली वह data आपके टेबल में जाके एड हो जाएगा तो आपको यहां पर मैं कुछ डेटा एड करके दिखाता हूं तो मैंने यहां पर स्टूडेंट नेम लिखा फिर देट बड़ इसके बात मैं लिखूंगा फॉर्दस नेम फिर जेंडर अड्रेस फिर प्र क क्लिक ढखे है आप यहां पर देख सकते हो और जला है आ अपको सब्सक्रांट का सब्सर्म आपको बाद अब करूबken अँसे हanor मैं टेप्छों करते हो तो दो उसके समय चैट को और यहां पर लिकंभा जब कि तो सारे cell यहां पर blank हो जाएंगे, आप यहां पर data को easily add कर सकते हो, अब मैं यहां पर third data add करूँगा, student name, फिर date of birth, उसके बाद furthest name, फिर gender, इसके बाद address, और last में contact number, फिर एक बार enter करेंगे, तो automatically data यहां पर add हो जाएगा, तो यह देखिए, मेरा तीन data यहां पर add हो गया है, आप चाहो तो आप किसी भी data को यहां से delete, या फिर previous next कर सकते हो, तो मैं यहां पर find previous में click करूँगा, तो previous to data है, वो यहां पर आपको दिखाएगा, मान लेजिए, यह वाला data मैं यहां पर delete करना चाहता हूँ, तो just delete में click करेंगे, और एक बर ok करेंगे, तो यह data यहां से delete हो जाएगा, यह देखिए, मेरे table में अभी दो ही data मौझूद है, अगर आप फिट से नया data add करना चाहते हैं, आपको new में click करना है, और उसके बाद आप अपनी हिसाब से किसी भी data को यहां पर add कर सकते हो, तो यह मैंने यहां पर नाम लिखा है, student का, उसके बाद date of birth, फिर furthest name, और जेंडर, फिर address, और last में contact number, जस्ट एक बार enter करेंगे, enter करने के साथ ही वो data भी आपके table में add हो जाएगा, तो आप यहां पर देख सकते हो, मेरा last data के साथ मेरे table में अभी तीन data मौझूद है, तो दोस्तो आप Excel में form को use करके, बहुत सारे data को एकडम कम टाइम में easily entry कर सकते हो,